Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? आज आपके लिए जो reading में लेकर आई हूँ, वो reading है next seven days के लिए आने वाले साथ दिन में क्या important ऐसा है जो आपको जानना बहुत जरूरी है और क्या ऐसी चीज़े हैं जो आप करेंगे seven days में आपके लिए क्या-क्या precautions लेना है और क्या चीज़ें बहुत जादा जरूरी हैं सुनना तो सारी चीज़ें आज मैं बताओंगे यहां पर आपको और reading को देखने से पहले जैसे मैं हमेशा कहती हूँ positive रहे आप हमेशा अच्छा सोचिए, अच्छा सुनिए, अच्छा आप ग्रहन कीजिए ताके यह जो smileys आपको देख रही है आप भी इनकी तरह हमेशा मुस्कुराते रहें इतने ही खुश रहें जितनी smileys में आपको खुशी दिख रही है इतनी ही happiness आपके जीवन में आए तो यह जो reading है यह आपके उपर पूरी तरह से resonate होगी अगर आप एक smile के साथ अगर आप एक खुशी के साथ इस reading को देखेंगे तो यह reading का यही एक तरीका है जब आप reading देखते हैं तो पूरी तरह से positive रहा करें पूरी तरह से खुश रहा करें अगर कुछ बुरा भी सुनने को मिलता है तो भी उसे एक lesson या एक message समझ कर accept कर लें अगर आपको बहुत अच्छा सुनने को मिलता है तो तो आप बहुत खुश रहें ही क्योंकि खुशियां छोटी छोटी चीज़ों में मिल जाती है हम लोग ये सोचते हैं कि शायद खुशी किसी बड़ी चीज़ को मिलने से ही मिलेगी पर खुशियां छोटी छोटी चीज़ों में ही होती है और यही अगर हम समझ लें तो जीना बहुत असान हो जाता है बहुत सिंपल हो जाता है बहुत सरल हो जाता है तो चलिए आज की रिड़ीग को स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट सेवन डेज़ में क्या कुछ होगा क्या चीज़े होंगी क्या मिरेकल्स होंगे क्या अनैक्सपेक्टेड चीज़े होंगी क्या बदलाव आएंगे चलिए देखने की कोशिश करते हैं और जानते हैं next seven days के बारे में तो pile number one आपकी बात हो रही है मैं उमीद करती हूँ कि आप बहुत positivity के साथ इस reading को सुनेंगे जितना positive रहेंगे उतना ही reading resonate होगी उतना ही आप लोगों के लिए आने वाले समय के लिए आप strong हो पाएंगे क्योंकि जब आप strong होते हैं जब आप positive होते हैं तो अगर कुछ ना कुछ energies जो stuck होती हैं या कोई ऐसी negative energies होती हैं वो आपके पास आ नहीं सकती अगर आप positive हैं आप अपनी जिन्दगी को बदल सकते हैं अगर आप positive हैं अगर आपके विचार बहुत अच्छे हैं अगर आप अपने लिए अच्छा सोचते हैं दूसरों के लिए अच्छा सोचते हैं तो आपके जिन्दगी में वो negativity कभी नहीं आ सकती जो बहुत ज़ादा आपको परिशानी दे ऐसा इसलिए होता है कि आप universe को जो देते हो बदले में आपको वही मिलता है तो इसलिए positive रहें positive सोचें आपके जिन्दगी में हमेशा positive होगा यहाँ पर जो आपके लिए energies आई हैं वो है six of pentacles, eight of cups, the world eight of wands और nine of wands, ace of pentacles और the sun की energy तो यहाँ पर जो आने वाले साथ दिन हैं आपके लिए वो यह कहते हैं कि आप कुछ नया start कर सकते हो यह बहुत ही एक stable energy मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है आप इतने खुद को stable feel करेंगे जिससे आपको inner satisfaction भी होगा financially आप अपने आपको बहुत जादा stable महसूस करेंगे यहाँ पर जो लोग जॉब में अभी तक कुछ नहीं कर पाए हैं उनको लगता है कि जॉब नहीं मिलेगी वो काफी देर से jobless है आपके लिए time जो है आपको action लेने का time कहा जा सकता है आपको job मिल सकती है और बहुत अच्छी जगे पर job मिल सकती है इसलिए next seven days जो अपनी job के लिए try कर रहे है या उसे ढून रहे है आपको देखे effort तो करना पड़ेगा क्योंकि बिना effort के कुछ नहीं होता तो action आपको लेना है आपकी जिन्दगी में बदलाव आएगा आपकी जिन्दगी में जो चीजें अच्छी नहीं चल रही थी वो अब बदलेंगी अब वो चीजें बदल कर अच्छी चल सकती है कुछ ना कुछ ऐसा बदलाव आ सकता है जो शायद पहले आपने judge नहीं किया था आपकी जिन्दगी में बदलाव जो है जो लोग अपने आपको financially stable महसूस नहीं कर रहे थे इन साथ दिनों में आपके जीवन में stability आ सकती है आप कुछ नया start करने के साथ साथ कुछ stable start कर सकते हैं जो आने वाले time में भी आपके काम आएगा ये नहीं है कि आप उस काम को बदलेंगे शायद वो काम आपकी जिन्दगी भर काम आने वाला है जो लोग जॉब के लिए तलाश कर रहे हैं हो सकता है कि आप लोग बार बार इंटरव्यू में जाते हों बार बार आपको असफलता मिलती हो तो ये जो time है डट कर मकाबला करने का time है इन साथ दिनों में अगर आपको इंटरव्यू देते हैं तो आपकी इंटरव्यू क्लियर हो सकती है पर आपको अपनी विलपार को strong रखना है अपनी energy को बहुत ज़ादा आपको high रखना है अगर आप अपनी energy high रखेंगे खुद पर विश्वास रखेंगे तो आप जीवन में जो चाहते हैं वो अचीव कर सकते है आपकी जिन्दगी में ये साथ दिन आपको बदल सकते हैं आपकी जिन्दगी में ये साथ दिन माइने रखते हैं दसान की energy दिखाती है कि एक अच्छी energy एक अच्छी उर्जा आपके औरा में रहेगी आप खुद को हील कर पाएंगे अगर किसी भी तरह से परिशान चल रहे थे किसी भी तरह से बहुत जादा आप लोगों में परिशानिया चल रही थी वो रिश्टों को लेकर हो वो फानांसिस को लेकर हो वो काम को लेकर हो आपको हीलिंग मिलेगी और कही ना कही आपकी जो हर्ट की जो पॉजिशन थी उसमें बदलाव आएगा आप अपने इस पॉजिशन से बाहर आएंगे जिन्दगी के दुखों से बाहर आएंगे और साथ दिन आपको काफी स्टेबिलिटी दे सकते है इसके साथ साथ मैं ये जरूर कहूंगे कि जितना पॉजिटिव रहेंगे ये बदलाव उतना ही और पॉजिटिव तरीके से आपके सामने आएगा अगर आप अपने मन में कोई ऐसे विचार लेकर आएंगे जहां पर आप खुद को निगटिव महसूस करेंगे तो फिर मैं इसकी guarantee नहीं ले सकती हूँ क्योंकि यहां पर energies अपना काम तभी करेंगे जब आप positive रहेंगे इसलिए आपको positive रहना है ताकि इन साथ दिनों की जितनी positivity है वो आपको और भी अच्छे तरीके से मिल पाए आप इस समय पर हर उस बात का मुकाबला कर सकते हैं जो आपके लिए negative थी तो इसलिए मन को positive करें thoughts positive करें action लें, काम करें job को ढूंडे काम अगर आपने किसी business के रूप में करना है तो वो करें आपको सफलता जरूर मिलेगी आपके लिए दिन बहुत ही अच्छे हैं और इन दिनों को अच्छे से बिताएं six of pentacles यहाँ पर कहता है कि इन साथ दिनों में help करें दूसरों की अगर आप help कर सकते हैं वो पैसों के रूप में भी हो सकती है वो किसी की help के रूप में भी हो सकती है किसी को खाना खिला सकते हैं, किसी को दान दे सकते हैं, डोनेट कर सकते हैं, तो डोनेशन किसी भी रूप में दी जा सकती है, ऐसा नहीं है कि आपको ये सोचना है कि क्या करें, करना कुछ नहीं है, बस अपने भाग में से कुछ भाग निकाल कर, वो खाने का भाग हो सकता है, क जब हमें दूसरों को दान देना चाहिए ऐसा करने से आपको positivity मिलती है और आपके कार्मिक रिन जो है उन्हें आप चुकता कर पाते हो क्योंकि हम जीवन में बहुत सारी गल्दियां अंजाने में करते हैं और जब हम वो गल्दियां अंजाने में करते हैं तो वो हमारे कर्मों में जुड़ जाते हैं और जब हम अपने कर्मों के रिनों को चुकाना चाहते हैं उस समय पर हमें ये पता ही नहीं होता कि हम कब चुकाएं तो ये साथ दिन कहते हैं कि कर्मों के रिनों को चुकाने का समय है डोनेट करें जितना हो सकता है दान दें दूसरों को जो ज़रू जरूरत मंद को जरूर दें, जिसको भी कपड़ों की जरूरत है कपड़े दे सकते हो, खाने की जरूरत है, खाना दे सकते हो, पैसों की जरूरत है तो कुछ पैसे दे सकते हो, तो इसलिए अगर आप किसी की मदद करते हैं, तो भगवान आपकी मदद करते हैं, युनिवर्सल strength के साथ हर उस चीज़ का मुकाबला करने के लिए तयार रहते हो तो हो ही नहीं सकता कि कोई आपका बाल भी भांका कर पाए यहाँ पर यह साथ दिन आपको बताते हैं कि आपके साथ अगर किसी ने धोखा किया है आपके साथ अगर किसी ने हर्ट किया है वो कोई आपका अपना ही इंसान हो सकता है आप उस रिष्टे से move on करेंगे वो कोई भी होगा मैं ये नहीं कहूंगी कि कोई partner हो सकता है या कोई ऐसा person हो सकता है जिसके साथ आपका relation जो है वो partnership का हो जरूरी नहीं है कोई भी रिष्टेदार हो सकता है जिनके साथ आपकी कोई भी प्राब्लम चल रही थी कुछ ऐसा चल रहा था कि भावनात्म कनेक्शन बहुत जादा था इमोशनली आप उनके साथ कनेक्ट थे और उन्होंने आपका दिल तोड़ा तो यहां से आप मूव आउन करेंगे इस सिचुएशन से मूव आउन करेंगे हो सकता है वो सिचुएशन आपको बहुत ज़्यादा हर्ट करके गई हूँ पर इन साथ दिनों में आप मूव आउन कर जाएंगे और आप उससे बाहर निकल जाएंगे आपको वो तंग नहीं करेंगी आप अपने काम में लगेंगे आप अपने लिए सोचेंगे अपने देख करेंगे और उस एनरजी से बाहर निकल कर जो स्टक हैं जिनोंने अभी तक आपको रोका हुआ था अपनी जिन्दगी के बारे में नई दिशामें बढ़ेंगे इन साथ दिनों में एक और बात मैं आपसे कहना चाहूंगी भगवान पर विश्वास जरूर रखें क्योंकि ये साथ दिन आपके जीवन में बहुत पॉजिटिव हैं और इस पॉजिटिविटी को साथ लेके आगे बढ़ना है दसान की इनरजी दिखाती है कि सूरे आपके साथ है सूरे क्या है साक्षात का देवता है जो हमें आज भी दिखाई देते हैं आज भी जब सुबह होती है तो सबसे पहले हम सूरे देव की दर्शन करते हैं और उनके एनरजी जिहां पर साफ साफ दिखाई दे रही हैं वो कहती हैं कि वो पॉजिटिव तरीके से आपके साथ हैं वो इस तरीके से हैं कि आपकी जिंदगी में उर्जा भड़ने के लिए इन साथ दिनों में आपके पास रहने वाले हैं तो इसलिए भगवान पर विश्वास रखें आप इंतजार करें कि वो आपकी जिंदगी को बदलने के लिए आपके साथ है इसलिए उसे कभी मत भूलें तो ये थी हमारी पाल नमबर वन आपकी रीडिंग अगर आपको ये रेजनेट हो अगर आपको अच्छी लगे तो बताएं जरूर और कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेर करना ना भूलें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ट, स्टे पॉजिटिव, थैंक यू अब मैं बात करने वाले हूँ नमबर टू पाइल की अगर आपने इस ब्यूटिफल पिक्च्छो को चूज किया है पाइल नमबर टू तो ये पाइल अब आपका होगा आपकी जिन्दगी में क्या बदलाव आने वाला है आपकी जिन्दगी में क्या बदलेगा इन साथ दिनों में आज हम इस ब्यूटिफल रीडिंग में यही जानेंगे आपको भगवान का नाम लेना है यूनिवर्सल इनरजीज को याद करना है अगर आप positive रहते हैं भगवान को याद करते हैं एंजल को याद करते हैं और खुद को positive रखकर इस reading को देखते हैं तो reading जरूर आप पर resonate भी होगी और आप लोगों के जीवन में बदलाब भी जरूर आएगा तो चले बात करते हैं pile number two अब आपके लिए जो energies आई हैं वो है तो चले बात करते हैं अगले साथ दिनों में आपकी जिन्दकी में क्या हो सकता है अगले साथ दिन आपको ये कहते हैं कि आप बहुत सारी planning करेंगे आप बहुत सारी planning अभी भी कर रहे हैं और इस planning को implement भी करना चाहते हैं पर मैं आपको ये जरूर कहूंगी कि आपको कोई भी immature behave नहीं करना अगर आप planning कर रहे हो अगर आप कुछ सोच रहे हो अगर आप चाहते हो कि कुछ बड़ा करना है तो आपको थोड़ा patience रखना है बहुत जादा planning करने से कुछ नहीं होता आपके thoughts में clarity होने चाहिए कि आप कर होने चाहिए कभी कभी हम कुछ काम करना चाहते हैं तो हम उसके पीछे के secrets कभी नहीं जानते बस उसे सोचते हैं plan करते हैं और उस implement कर देते हैं वहाँ पर नुक्सान होने की संभावना जादा रहती हैं काम वो करें जिसके बारे में आप सब कुछ जानते हों जो आप से कु इतना नुकसान हो सकता है, हर काम में कॉम्पिटिशन बहुत जादा है, तो साथ दिन जो हैं वो अगर आपको स्टेप लेना चाहते हैं, तो सोच समझ कर लें, हाला कि यहां पर आपकी लाइफ में साथ दिनों में काफी स्टेबिलिटी मुझे नजरा रही है, काफी कमफर्ट में रहने वाले हैं, आप इन साथ दिनों में अपनी फैमिली के साथ इन्जोय कर सकते हैं, उनके साथ घूमने जा सकते हैं, उनके साथ अपने दिन स्पेंट कर सकते हैं, पर आपको यह जरूर समझना है, कि यह जो दिन आप स्पेंट करेंगे, उसके समय में आपके दिमाग में बहुत से विचार भी चल रहे होंगे, बहुत सी परिशानियां भी चल रही होंगी साथ-साथ, क्योंकि मुझे लगता है कि आपके मन में बहुत विचार चल रहे हैं, बहुत कुछ आप प्लैन कर रहे हो, बहुत कुछ सोच रहे हो, आप किसी चीज़ के बारे में इतना श पर आपको ध्यान रखना है कि कोई ना कोई प्राबलम आपको जरूर आ सकती है ऐसा मत सोचें कि सभी इनर्जी स्मूध हैं बिल्कुल यहां पर अच्छी होने की संभावनाएं बहुत जादा है पर आपको साथ में हर्डल्स भी आ सकती हैं तो इसके लिए तयार रहें अगर म पर एक बात में ज़रूर कहोंगी कि कुछ ना कुछ ऐसा जरूर है कुछ एनर्जीस ऐसी जरूर है जिनोंने आपको किसी काम को करने के लिए रोका हुआ है वो आपके मन के विचार हो सकते हैं आप अपनी हेल्थ से परिशान हैं पर मुझे नजर आ रहे हैं कुछ लोग तो हेल्थ से परिशान होने की बजाए आप ये जाने कि आपकी हेल्थ में प्राबलम क्यों आ रही है आपको जानना है कि किस तरीके से आपकी हेल्थ इंप्रूव हो सकती है सबसे पहले तो स्ट्रॉंग रहें अपने आपको स्ट्रॉंग करें अपने मन को स्ट्रॉंग करें और दूसरी बात ये है कि आपको किसी से भी सीक्रेट रखने की जरूरत नहीं है खास दोर पर अपने अपनों से अपने घर के लोगों से कुछ भी सीक्रेट ना रखें जितन उतना ही उनको आपकी बात जो है वो समझ में आएगी जितना आप उनसे सीक्रेट रखेंगे उतना ही वो आपसे दूर होते चले जाएंगे आपको अपनी बात समझा नहीं पाएंगे ना ही आपकी बात को समझ पाएंगे तो इसलिए सीक्रेट मत रखें कुछ भी जो भी है उ बात कर सकते हो, वो आपकी पूरी मदद करेंगे, इन साथ दिनों में किसी भी तरह की आपको हर्ट रहता है, किसी भी तरह से आप परिशान रहते हो, तो अकेले पन से दूर रहें, वो चीजें देखें जो आप से बहुत जादा क्लोज हैं, जो आपको प्यार करते हैं, वो च पर आप इतने इंट्रोवर्ट हो, कि उनको जगे नहीं देते, आपके लिए मैं देख सकती हूँ, कि काफी इंट्रोवर्ट टाइप इनसान हो आप, आप अपने आप में रहना पसंद करते हो, काफी कभी-कभी इमेचियर हो जाते हो, और कभी-कभी बहुत मेचियर करते हो, तो कभी-कभी ये चीज़ें अच्छी रहते हैं, और कभी-कभी दिल करता है, कि किसी से मिला जाए, किसी के साथ बात की जाए, ताकि दिल हलका हो सके, तो ये साथ दिन यही कहते हैं, कि दिल को हलका करें, भारी करने की जरूरत नहीं है, आपको चाहिए किसी के अपने दोस्त के साथ, मित्र के साथ, प्यार करने वाले घर के लोगों के साथ, अपने जो भी सीक्रिट हैं, उनको शेयर करें, ताकि आपका मन कुछ हलका हो, और आप आगे की जर्नी को तैय कर पाएं, कुछ प्लैन कर पाएं, कुछ सोच पाएं, आप लोग बिना बाद से प पेस करना पड़ेगा, क्योंकि जब हम बड़ा अचीव करना चाहते हैं, तो कॉम्पिटिशन तो रहता ही है, तो यहां पर भी वही कॉम्पिटिशन नजर आ रहा है, बहुत से लोगों के साथ, आपको कॉम्पिटिशन हो सकता है, खास तार पर अगले साथ दिन, उन लोग किया है, अगर आपने बहुत सारी चीज़ों को प्लैन किया है और बहुत कुछ लगाया है अपना, तो सफलता जरूर मिलेगी, पर अगर आप सिर्फ और सिर्फ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कि बिना कुछ किये, आपको सफलता मिले, तो यह टाइम अगला हफता आपके लिए ऐसा नहीं है, आपकी destiny कम साथ देगी और hard work जादा साथ देगा, next seven days कहते हैं कि जितना आप अपनी intuition को develop करेंगे, जितना आप अपने intuition पे, अपनी gut feeling पे जादा भरोसा करेंगे, उतना ही जादा आप success हो पाएंगे, यह समय है आपकी gut feeling का, यह समय है जब आपको आभास उन चीजों का जो आप करना चाहते हैं, यह समय आपकी intuition की development का समय है, आप लोग meditate कर सकते हैं, जितना होसों के universal energy से connect हो सकते हैं, इस से आपको और भी ज़्यादा clarity मिलेगी, जो चीज़े आप करना चाहते हो, यहाँ पर आप में बहुत energy है, strength बताता है कि आप बहुत energetic रहन रह सकती है, यह hormonal imbalance रह सकता है, और आपको बहुत सारे सपने परिशान कर सकते हैं अगले साथ दिनों में, इस लिए जितना meditate करेंगे, जितना आप अपने लिए सोचेंगे, intuition पर काम करेंगे, उतना ही आप easy रहेंगे, तो यहाँ पर बहुत सारे डर, बहुत सारा regret हो सकता ह अगले साथ दिनों में, यह किसी भी बात को लेकर हो सकती है, हलाकि यहाँ पर दो बहुत positive energies हैं, जो आपको financially भी stability दे रही है, family से भी आपको काफी security मिल रही है, फिर भी आप परिशान रह सकते हैं, फिर भी आपको लगेगा कि अंदर से आप खुश नहीं है, कुछ ऐसी feeling इस time पर आपको रहेगी, खुद आप ऐसा महसूस करेंगे, जैसा समझ ही नहीं पा रहे है, कि problem कहां पर है, मन परिशान रहेगा, आपको लगेगा जैसे जीवन जो है, वो अंधिरे में बीत रहा है, तो कभी कभी हमारी energies बहुत negative हो जाती हैं, तो यहाँ पर मैं फिर से आपको यही कहूंगी, कि जितना positive रहने की कोशिश करेंगे, इस short term period से आप निकल जाएंगे, साथ दिन की बात है, anxiety कभी कभी बढ़ सकती है, unhappiness महसूस हो सकती है, आपको लगेगा आप stress में हैं, burden में हैं, negative हैं, तो यह चीज़ें जो हैं, वो जल्दी ही बदलेंगी, त यह समय बहुत जादा देर तक रहने नहीं वाला, यह reading temporary है, साथ दिनों के लिए है, तो जैसे ही इसकी जो energies हैं, वो बदलेंगी, तो आपका stress भी कम हो जाएगा, पर इस समय को ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, आपको meditate करना है, जितना हो सके, दूसरों की बातों से द अपने पास जो भी चीजें हैं, उन्हें संभाल कर रखें, आपके पास बहुत कुछ है, भगवान का दिया हुआ, तो इसलिए gratitude जरूर करें, कभी कभी हम इस बात से भी परिशान हो जाते हैं, कि चीजें हमारे तरीके से नहीं चल रही, तो यहां पर भी मुझे ऐसा ही महस हो रहा है, तो जरूरी नहीं है कि हर समय ऐसा हो, जब चीजें आपके तरीके से चले, आपको भगवान पर विश्वास रखना चाहिए, अगर आज आपके तरीके से नहीं चल रही हैं, तो कल चलने लगेंगी, इसलिए situations को face करें, कभी भी आँखें बंद करके मत बैठें औ तो आपके जीवन में वदलाफ ज़रूर आएगा, तो यह थी हमारी reading number two pile के लिए, अगर आपको resonate हो, अगर आपको अच्छी लगे, तो वीडियो को like कर दें, share करें, और चैनल को subscribe ज़रूर करें, अगली वीडियो में मिलते हैं, और आप लोग तब तक बहुत positive रहें, के लिए, आज के लिए इतना ही, आप लोगों का इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद,